नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष बघेल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the Ahilya Dastak. साथियों, जिस किसी भाई बहन ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो, उनसे विनम्र अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि समाज की हर खबर आप तक आसानी से पहुंच सके। साथियों, हाल ही में एक फिल्म बनी है धनगर समाज के ऊपर, जो कि डायरेक्टर धर्मेंद्र बघेल ने बनाई है। और सबसे पहले तो डायरेक्टर धर्मेंद्र बघेल का इस पूरे समाज की तरफ से और अपने the Ahilya Dastak media channel की तरफ से बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं, जो इस समाज के लिए आप लोगों ने जगाने का काम किया है। आप लोगों की मंशा साफ नज़र आती है, आप किसी भी कीमत पे इस समाज को जागरूक करने का काम करना चाहते हैं, इस समाज को जगाने का काम करना चाहते हैं। और धर्मेंद्र बघेल को और उनके सहयोगियों को, उनकी टीम को बारंबार नमन करता हूं। और साथियों, आप सभी लोगों को बता दूं कि इस फिल्म में जेपी धनगर जी के संघर्ष को दर्शाया गया है और जिस तरह से उन्होंने धनगर समाज के प्रमाण पत्र की लड़ाई, धनगर समाज के हक अधिकार की लड़ाई एक लंबे समय से लड़ते चले आ रहे हैं, वो उन तमाम चीज़ों को इस फिल्म में दर्शाया गया है। साथियों, उन्होंने जो संघर्ष किया है वो वाकई काबिल तारीफ़ है। एक लंबे समय से जेपी धनगर इस समाज के हक अधिकार की लड़ाई लड़ते चले आ रहे, उस पूरी लड़ाई को इस फिल्म में दर्शाया गया है। और जेपी धनगर जी को भी मैं बारंबार नमन करता हूं। आप लोगों का इस समाज में जन्म होना ये वाकई हमारे लिए बड़े गर्व की बात है, ये वाकई हमारे लिए बड़े सौभाग्य की बात है। और हम भी हमेशा आप लोगों से प्रेरणा लेके आप लोगों के पद चिन्हों पे चलने का प्रयास करेंगे, क्योंकि साथियों, वाकई जेपी धनगर जी ने इस समाज के हक अधिकार की लड़ाई पूरी शिद्दत से लड़ी है। और उन्होंने सबसे बड़ी बात तो ये आपको बता दूं कि जेपी धनगर जी पुलिस में हुआ करते थे, उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और उसके बाद में इस समाज के हक अधिकार की लड़ाई एक बहुत लंबे समय से लड़ते चले आ रहे हैं। हालांकि परिणाम भी आए, लेकिन अभी पूरी तरह से नहीं आ पाए हैं, क्योंकि प्रत्येक ज़िले में धनगर प्रमाण पत्र नहीं बन पा रहे हैं। अभी भी अभी भी एक बहुत लंबी लड़ाई की ज़रूरत है, उसके भी कई कारण रहे। तो साथियों, वाकई ये बहुत अद्भुत कार्य है और आप लोगों से अब बस मैं एक ही अनुरोध करना चाहता हूं कि आप सभी लोग इस फिल्म को, इस समाज के जितने भी लोग हैं पूरे हिंदुस्तान में, पूरे विश्व में, पूरी कोशिश यही रहे कि ये फिल्म pal baghel dhangar samaj के बच्चे बच्चे तक पहुंच जाए। साथियों, आप लोग सभी लोगों से हाथ जोड़ के अनुरोध करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जब तक आप शेयर नहीं करेंगे और ये फिल्म जब तक इस समाज के बच्चे बच्चे तक नहीं पहुंच जाएगी, इस समाज के हर शख्स तक नहीं पहुंच जाएगी, तब तक डायरेक्टर धर्मेंद्र बघेल का सपना साकार नहीं होगा।
वाकई इस फिल्म में जो गाना लगा हुआ है मुझे खासकर वो सबसे ज़्यादा पसंद आया कि धनगर समाज के लिए भगवान है जेपी, इस तरह का कुछ गाना लगा हुआ है जो कि बहुत शानदार गाया है, काबिले तारीफ गाया है। साथियों, आप लोगों से विनम्र अनुरोध करता हूं कि इस फिल्म को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैंने तो इस फिल्म को पाँच पाँच और छः छः बार देखा, मन ही नहीं भर रहा। वास्तव में बहुत काबिले तारीफ तरीके से बनाया गया है इसे। और जिस समाज की मीडिया पे पकड़ होती है वो समाज उभरता चला जाता है। जेपी धनगर जी उस समय से संघर्ष कर रहे हैं जब इस समाज में बहुत ही कम शिक्षा का स्तर था, लेकिन आज तो काफ़ी अच्छा हो गया है, बहुत हद तक आज उभर के आ गया है। लेकिन उन्होंने उस समय से इस समाज को इकट्ठा करना शुरू कर दिया था जब इस समाज में शिक्षा का कोई खास स्तर नहीं था। क्योंकि साथियों, जब शिक्षित नहीं होते व्यक्ति तो बात को भी नहीं समझते हैं। लेकिन जेपी धनगर जी का जो संघर्ष है वो वाकई काबिल तारीफ है। साथियों, ज़्यादा से ज़्यादा फिल्म को शेयर करें। धन्यवाद साथियों, मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।